HELLO ALL, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की रीडिंग हम क्या करने वाले हैं, आज की रीडिंग जो है हम करेंगे आपके पर्सन, ठीक है, आपके पर्सन Abhi Aapse Kya Baat Karna Chahte Hain, ठीक, ये हम रीडिंग करने वाले हैं आज के इस टॉपिक पे, ठीक है। तो देखेंगे हम आपके पर्सन की फीलिंग्स, उनकी थिंकिंग, ठीक, और देखेंगे क्या क्या बात करना चाहते हैं वो, ठीक है। सो जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का ख्याल रखें। और जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं। चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ गाइड कीजिए यूनिवर्स, प्लीज़ गाइड कीजिए जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, इनके पर्सन इनसे क्या बात करना चाहते हैं अभी। पहला कार्ड है यहाँ पे queen of swords, okay, and है मेरे पास यहाँ पे थ्री ऑफ सॉर्ड्स, ओके। थोड़ा सा मेरा गला ख़राब हो रहा है लग रहा है, प्लीज़ गाइड कीजिएगा universe. Okay, the lovers, very nice. चलो और कार्ड्स देखते हैं, प्लीज़ गाइड कीजिएगा। King of cups, please guide कीजिएगा। Queen of cups, king of cups and queen of cups. हम्म, यहाँ पे <laughs> चलो मैं बताती हूँ आपको। Knight of swords, okay, temperance, Ten of pentacles, okay ठीक है। बॉटम ऑफ द डेक है पेज ऑफ वैंड्स, ठीक है। चलो तो यहाँ पे जो कार्ड्स हैं क्लियर बता रहे हैं। पहले मैं आपको साइन बता देती हूँ। साइन है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, ठीक है, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. इतने ही साइन अवेलेबल है हमारे पास अभी, ठीक। चलो बात करते हैं यहाँ पे कार्ड्स क्या बताते हैं। कार्ड्स आपसे यही बता रहे हैं, यही पर्सन आपसे यही बात करना चाहते हैं। एक मिनट, धुंधला दिख रहा है लगता है मुझे। ओके, हम्म, तो कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं आपके लिए, आपके पर्सन के लिए कि आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, इनके साथ मुझे एक कनेक्शन आपका दिख रहा है। मतलब ये आपसे यही बात करना चाहते हैं कि ये जो है ना इस कनेक्शन में आ, देखो अभी ये तन्हा है, ये जो है आपसे यही कहना चाहते हैं कि मैं मैं आपसे जो है ना यहाँ पे बात तो करना चाहता हूँ, लेकिन यहाँ पे मुझे लगता है कि आप मुझसे बात नहीं करना चाहते हो। कभी-कभी ऐसा लगता है जैसे कि आप जो है ना मुझ पे ही ज़्यादा जो है ना यहाँ पे आ, हुक्म चला रहे हो, ठीक है, और मुझ पे ही ना सारी आपने एक हम दोनों की बात ना करने की वजह जो भी है वो आपने मुझ पे ही थोप दिया, यानी कि आरोप मुझ पे डाल दिया है, ठीक। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि आप ऐसा ना करो, ठीक। और मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं हूँ। मुझे इस इस बात से तकलीफ़ हो रही है, मुझे इस बात का दुख है, मुझे इस बात की इस बात का दर्द है, ठीक है। यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं, और जिन लोगों के बीच थर्ड पार्टी सिचुएशन है उनके पर्सन ये कहना चाहते हैं उनसे कि देखो जो भी थर्ड पार्टी है ना वो बहुत ही मैनिपुलेटिंग है, अपने मतलब के लिए मुझे जो है ना अपने पास रखा हुआ है, अपना मतलब निकलवा रही है, है ना, या निकलवा रहा है, ठीक। लेकिन मैं जो है ना आपसे प्रेम करता हूँ, मैं आपसे प्यार करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये है। और अनमैरिड मैरिड सबके लिए मैं बता रही हूँ यहाँ पे कि आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं कि मैं बहुत प्रेम करता हूँ आपसे, बेहद प्रेम करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे the lovers है, ठीक है। मैं आपके प्रति जो है ना वो अट्रैक्शन, वो अटैचमेंट, वो सारी चीज़ें जो है ना आपकी तरफ मुझे खींचती है। वो मुझे आपकी तरफ ऐसा लगता है ना जैसे कि मुझे कुछ खींच रहा है अपनी तरफ, धीरे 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 करके जो है ना मुझे आपको आ, ये बताना है। और मुझे जो है ना ये खिंचाव धीरे धीरे करके क्यों महसूस हो रहा है वो मुझे जो है ना आ, पता नहीं क्यों ऐसा फील हो रहा है। मैं आपकी तरफ बढ़ता चला जा रहा हूँ, बढ़ता चला जा रहा हूँ। मैं अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं आपसे बेहद प्रेम करता हूँ, ठीक वैसा जैसा कि शाहजहाँ अपने मुमताज़ से करता था, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे ये शाहजहाँ है, है ना, और ये इन्होंने ताजमहल बनवा के रह रखा है, है ना। तो वही है कि आप मेरी मुमताज़ हो, मैं आपसे बेहद प्रेम करता हूँ। और यहाँ पे एक कहें तो जो कनेक्शन मुझे आपके साथ फील हुआ है ना, वो मुझे किसी के साथ फील नहीं होता है। और मैं आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा वो फीलिंग्स, वो सिचुएशंस है ना, जो मेरे सामने आती हैं, वो मैं आपकी एनर्जी से खुद को हील कर लेता हूँ। मुझे बहुत पसंद है आप, ठीक है। मैं आपकी तरफ बहुत अट्रैक्टिव हूँ। आपकी खूबसूरती है ना, आपकी खूबसूरती लाजवाब है। आपकी खूबसूरती मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। आपकी खूबसूरती मुझे कहीं रहने नहीं देती। चैन और सुकून मेरा छीन लिया है आपने। आपकी ये अदा, आपकी ये जो खूबसूरती है और आपके बोलने का तरीका है, है मुझे बेहद बेहद पसंद है। आपकी तरफ मैं जो है ना खींचा चला आता हूँ। मुझे इस तरह से अट्रैक्शन फील होता है आपके लिए, ठीक है। और यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन है आपसे यही कहना चाहते हैं, अभी अभी आपसे बात करना चाहते हैं कि हाँ, मैं जानता हूँ कि आप भी मुझसे उतना ही प्रेम करते हो, उतना ही जो चीज़ें मैं आपके लिए फ़ील करता हूँ वही मुझे वही आप भी मेरे लिए फ़ील करते हो। मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा लगता है नहीं, यकीन है कि आप जो है ना मुझसे भी उतना ही प्रेम करते हो। हम दोनों कितने भी दूर हो जाएं, कितने भी दूर हो जाएं, बट प्यार हम दोनों ही एक दूसरे से करेंगे। कोई और इसमें जो है ना तीसरा मुझे आ, नहीं चाहिए, ठीक। यहाँ पे थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट ज़रूर है, बट मैं जो है ना उनकी तरफ नहीं हूँ, उनकी तरफ जो है ना मैं अपना ध्यान नहीं दे रहा हूँ। देखो यहाँ पे मैं मजबूर ज़रूर हूँ, बट मैं प्यार आपसे करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ, मुझे यही कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके जो पर्सन हैं, ठीक है, आपसे ये कहना चाह रहे हैं, आपसे यही बात करना चाहते हैं, ठीक। और यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन ये भी बात करना चाह रहे हैं कि मुझे डिसीज़न लेना होगा आपके लिए, मुझे कुछ ना कुछ डिसीज़न लेने होंगे आपके लिए, क्योंकि यहाँ पे डिसीज़न लेना भी ज़रूरी है। डिसीज़न अगर नहीं लिया जाएगा तो आगे हमारे फ्यूचर, ठीक है, हमारा फ्यूचर हमारी वजह से ख़राब हो सकता है, मेरे एक डिसीज़न ना लेने की वजह से ख़राब हो सकता है। मेरा डिसीज़न जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है इस रिलेशनशिप में, और आपका भी डिसीज़न इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम दोनों ही एक दूसरे को जो है ना मेंटेन करके चलेंगे, हम दोनों ही एक दूसरे को जो है ना उस तरीके से जो है कहेंगे कि बैलेंस करना है ना, बैलेंस करके चलेंगे, ठीक है। तो आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं। यहाँ पे ये पर्सन ये भी कहना चाहते हैं कि आपके साथ मुझे सोलमेट कनेक्शन फील होता है, आपके साथ जो है ना मुझे आ, एक ऐसा लगता है ना जैसे कि मैं अपने आत्मा के साथ हूँ। जब भी आपके साथ होता हूँ ना तो ऐसा लगता है जैसे कि मैं अपने अंतर अंतर मन की सुन रहा हूँ, अपने अंतर आत्मा के साथ हूँ। मुझे आपके साथ जो फीलिंग्स है ना, जो इमोशंस है ना, वो किसी और के साथ कभी फील ही नहीं होता है। और मुझे मुझे आपके साथ बैलेंस बनाना भी बहुत पसंद है। देखो बैलेंस बनाने का मतलब यही है ना कि मैं आपसे बेहद प्रेम करता हूँ। देखो आप मानो या ना मानो वो आपकी मर्ज़ी है, बट मैं आपसे बेहद प्रेम करता हूँ, आज भी, कल भी और हमेशा, ठीक है, हमेशा मैं आपसे प्रेम करूँगा, ठीक है, क्योंकि मेरा प्रेम जो है ना सच्चा प्रेम है। मैं आपसे ट्रू लव करता हूँ। मैं मुझे सिर्फ आपसे अट्रैक्शन नहीं है, ठीक है, सिर्फ मुझे आपसे अट्रैक्शन नहीं है, मुझे आपसे प्यार है, ठीक, और मैं आपसे सच्चे दिल से प्यार करता हूँ, सच्चे दिल से, ठीक। तो आपके जो पर्सन है ना आपसे ये कहना चाहते हैं, ये बातें करना चाहते हैं, ये पर्सन ये भी कहना चाहते हैं कि ये जो है ना यहाँ अपनी फैमिली से आप आपको मिलवाना चाहते हैं, अपनी फैमिली से आपके बारे में बात करना चाहते हैं, क्योंकि शादी चाहिए <laughs> इस रिलेशनशिप में शादी चाहिए इनको, ठीक। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन है ना आपसे यही कहना चाह रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपके पर्सन मुझे काफ़ी ज़्यादा एक कहते हैं ना कि फैमिली को मानने वाले, ठीक, इनकी फैमिली भी है इनके लिए और आप भी हो इनके लिए, बट इनकी फैमिली अगर इनके लिए मतलब कि आप दोनों के रिश्ते के लिए अगर हाँ कर देती है, मान जाती है, तो यहाँ पे जो है ना इनको कोई इशू नहीं रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इनको आपसे शादी करने में, ठीक है। तो ये आपसे कह रहे हैं, आपसे कहना चाह रहे हैं कि आप जो है ना कहीं और मत जाना, किसी और के साथ मत जाना, ठीक है। यहाँ पे जो है ना आप दोनों का साथ जो है यहाँ पे बहुत ज़रूरी है और आप दोनों का साथ एक दूसरे का साथ होना भी चाहिए। आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये पर्सन आपसे बेहद प्यार करते हैं और आपके लिए फीलिंग्स तो हैं ही, ठीक है, इनके दिल में तो फीलिंग्स हैं ही। और जैसा कि मैंने कहा आपको कि ये पर्सन दिल से आपको चाहते हैं, दिल से, है ना। और आजकल दिल से चाहने वाले बहुत कम मिलते हैं, आपको तो पता ही होगा, है ना। तो यहाँ पे यही है कि आपके पर्सन जो है ना ये कहना चाहते हैं अभी इस वक्त, अगर आप बात करोगे ना तो आपके पर्सन जो है ना आपसे यही कहेंगे, अपने दिल की हर एक बात जो है ना आपसे शेयर करना चाहते हैं आपके पर्सन, ठीक है। तो यहाँ पे ये मुझे नज़र आ रहा है। इसके साथ ही जो है मुझे एक और कार्ड जो है क्लियर बता रहा है कि आपके जो पर्सन है ना आपके साथ, देखो यहाँ पे पेज ऑफ वैंड्स का कार्ड है। ये पर्सन मुझे नज़र आता है कि आपके ऊपर नज़रें भी बनाए हुए हैं। आपके जो पर्सन है ना ये आपके ऊपर नज़रें भी बनाए हुए हैं, यानी कि आपकी तरफ ये बढ़ना चाह रहे हैं, आपकी तरफ जो है ना देखो अपना ध्यान अपनी आ, अपना ध्यान लगाया हुआ है इस पर्सन ने, क्योंकि आपको नहीं चाहते हैं, आपको नहीं चाहते ये पर्सन खोना अपनी लाइफ से, अपनी ज़िंदगी से, और आपको ही पाना चाहते हैं, है ना। पाना तो खैर जैसे कि होता है कि शादी करना है ना, तो ये पर्सन जो है ना आपसे शादी करने के लिए भी जो है ना तैयार है, रेडी हैं ये पर्सन। और मुझे नज़र आता है कि ये पर्सन जो है ना जल्द ही यहाँ पे आपको प्रपोज़ल दे सकते हैं। यहाँ पे शादी का कार्ड मेरे पास थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, जो कि मुझे बता रहा है कि हाँ ये पर्सन आपसे यही कहना चाहते हैं कि हाँ ये इनको जो है ना आपसे शादी करनी है, ठीक है। सो कुछ एनर्जी ऑरेकल डेक से भी देख लेते हैं, प्लीज़ गाइड कीजिएगा यूनिवर्स। ओके, सो ज़्यादा कार्ड्स हैं, प्लीज़ गाइड कीजिएगा। देखो <laughs> सेम एनर्जी फिर आई, ठीक है। आपके पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं, आपसे यही कहना चाहते हैं कि ये आपको कमिटमेंट देने वाले हैं बहुत ही जल्द और आपको अपने साथ ले जाएंगे, ठीक है। ले जाएंगे, ले जाएंगे, दिल वाली दुल्हनिया ले जाएंगे <laughs> ठीक ना। तो यहाँ पे मुझे कार्ड्स बताते हैं कि आपके जो पर्सन है ना, देखो आप दोनों के बीच में ऐसा कोई थर्ड पार्टी भी हो सकता है जो कि काफ़ी जेलसी वाला हो सकता है। मैंने पहले भी कहा कि थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है और यहाँ पे जो है ना जो भी थर्ड पार्टी है काफ़ी मैनिपुलेटिंग है, काफ़ी जेलस फील करने वाली पार्टी है ये थर्ड पार्टी, और इनकी वजह से ही जो है ना आप दोनों के बीच में काफ़ी बार प्रॉब्लम्स आई हैं। तो यहाँ पे यही है कि आपके पर्सन जो है ना आप कहना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं कि थर्ड पार्टी को हटाओ, थर्ड पार्टी का खा, का खात्मा करो और यहाँ पे हम दोनों आगे बढ़ते हैं, छोड़ो थर्ड पार्टी को रहने दो जहाँ है वहाँ पे, लेकिन हम दोनों का साथ जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, हम दोनों का साथ जो है ना मिलना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जो कार्ड्स है वो बता रहे हैं कि हाँ मिलना चाहिए, मिलना चाहिए, मिलना चाहिए। तो यहाँ पे जो कार्ड्स है ना क्लियरली बता रहे हैं, फोर्टी टू नंबर का कार्ड है, हो सकता है कि आपकी एज हो या फिर आपके पर्सन की एज भी हो सकती है। तो यहाँ पे आप दोनों एक दूसरे के साथ काम भी करते होगे, एक दूसरे के साथ एक ऑफिस में वर्किंग होगे। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन आपसे यही कहना चाहते हैं कि ठीक है, आप भी बिज़ी हो अपने वर्क में और मैं भी बिज़ी हूँ, बट यहाँ पे जो है ना हमें अपने रिलेशनशिप पे भी वर्क करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं, ठीक, ओके। तो रीडिंग को करते हैं ख़त्म, मिलते हैं अगली रीडिंग में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.